हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
A very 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 warm hearted welcome to all of you. This side is Abhinav Kumar Bohre और मैं आज आपके समक्ष लेकर प्रस्तुत हूं एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन। डिस्कशन किस टॉपिक पर है तो आई थिंक आप लोगों ने थंबनेल में देख लिया होगा। हम चर्चा इस बात पर करने वाले हैं, हम डिस्कशन इस बात पर बेसिकली करने वाले हैं कि क्या रिक्वायरमेंट है एक आईएएस एस्पिरेंट को किसी असिस्टेंस की, किसी प्रोफेशनल असिस्टेंस की, कोचिंग कह लीजिए या आप स्पष्ट रूप से कहें तो P2i batches की। ठीक है, अब यहाँ पर मैं एक चीज़ स्पष्ट करूं, याद रखिए हमारा जो डिस्कशन होगा ये हिंदी माध्यम पर फोकस्ड होगा, यानी कि हम जिस चर्चा पर, जिस चर्चा को करने वाले हैं उसका मेन पॉइंट ये होगा, सेंट्रल ऑफ डिस्कशन ये होगा, हमारी चर्चा का केंद्र बिंदु ये होगा कि हिंदी माध्यम को क्यों जो है वो P2i batches को जो है वो अडॉप्ट करना चाहिए हिंदी मीडियम स्पेसिफिक के लिए। ठीक है, अब हम इस चर्चा को आगे बढ़ाएं, हम इस बारे में चर्चा करें कि P2i batches जो है वो आपको क्या ऑफर करता है या फिर किस तरीके से जो है आपको असिस्टेंस मिलती है या क्या-क्या इसमें जो है वो विशेषताएं हैं। आई थिंक आप सभी लोग इससे कहीं ना कहीं परिचित भी हैं और अगर नहीं हैं तो मैं बेशक इस वीडियो में आपको उसके जो नेक्स्ट हाफ है उसमें मैं आपको इसके बारे में एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन हम उस पर जाएं उसके पहले मैं आप सभी से एक प्रश्न करना चाहूंगा। ठीक, आप सभी ने कभी ना कभी इस बारे में ज़रूर सोचा है कि हमें जो है वो अपने फर्स्ट या सेकंड अटेम्प्ट में UPSC को क्वालिफाई कर लेना है। ठीक है, अब ज़रा एक बार आप गूगल कर कर उसे चेक करिए, UPSC में जो लोग तैयारी कर रहे हैं या जिस इस फील्ड में, इस सेक्टर में जो स्टूडेंट्स जो है वो तैयारी कर रहे हैं वो कितने समय से तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ फिर आप ये देखने का प्रयास करिए कि कितने स्टूडेंट्स जो क्वालिफाई करते हैं, मान लीजिए 100 विद्यार्थियों ने क्वालिफाई करा तो कितने परसेंट ने जो है अपने फर्स्ट या सेकंड अटेम्प्ट में उसे क्वालिफाई करा है। ठीक, और एक बात हमेशा याद रखिए कि आज के इस वीडियो में मैं आपको जो भी चीज़ बताऊं आप उसे क्रॉस चेक ज़रूर करें। किसी की भी बात पर केवल सुनकर निर्णय लेने से बेहतर है उसे चेक करें। ठीक है, मैं आपसे स्पष्ट तौर पर एक बात कहता हूं कि UPSC ने हिंदी माध्यम को क्यों असिस्टेंस की ज़रूरत है, तो आप इस चीज़ को चेक करिए कि UPSC ने जो प्रश्न पूछे हैं विगत वर्षों में। ठीक है, अगर मैं आपसे कहूं आप सेल्फ प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसमें आपका मेन जो आ, माध्यम होगा, मतलब आप जिस तरीके से पढ़ने वाले हैं वो कहीं ना कहीं जो है वो 60-40 के रेशियो में जो है वो रहने वाला है। क्या नेट, अर्थात आप नेट का यूज़ करते हुए सर्फिंग करेंगे और आप जो है वो यूट्यूब का सहारा लेंगे।
I am right. इन दोनों ही माध्यम का आप यूज करेंगे सिक्सटी फोर्टी के रेशियो में, आपके इंटरेस्ट पर जो है डिपेंड करेगा कि आप कितना किस पोर्शन को देना चाहते हैं, ठीक है। अब अगर मैं आपसे कहूं कि आप एक हिंदी माध्यम के अगर विद्यार्थी हैं तो आपको इस वीडियो को पूरा देखने की इवन जरूरत भी नहीं पड़ेगी। अगर आप इस चीज़ को प्रैक्टिकली करके देख लें तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपको क्यों जो है वो प्रोफेशनल असिस्टेंस की जरूरत है। आप UPSC के बीते तीन वर्षों के पेपर उठा लीजिए, मतलब जो लास्ट थ्री ईयर के पेपर्स हैं इन्हें आप उठा लीजिए, प्री के भी और मेंस के भी। डन। आप इन्हें जो है वो पिक कर लीजिए और ईमानदारी से इस कार्य को कर कर देखिएगा। देखिए ज़्यादातर विद्यार्थी फेल क्यों होते हैं, क्योंकि वो, और ये हर हर एक चीज़ हर एक स्टूडेंट में होता है। जब हम भी स्टूडेंट थे तो हम भी इसी प्रकार की चीज़ों को जो है वो करा करते थे, यही मिस्टेक करा करते थे। तो हर एक विद्यार्थी करता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ये एक बिल्कुल सहज जो है वो टेंडेंसी है हर एक स्टूडेंट की कि हर एक बात फॉलो नहीं कर पाते। बट आप मेरी बात मानिएगा, इसे फॉलो ज़रूर करिएगा, आपकी आगे की पूरी जर्नी की दिशा बदल जाएगी। ठीक, आप काम करिए, UPSC के तीन साल के पेपर उठा लीजिए और इन दोनों ही माध्यम का सहारा ले लीजिए। जो पेपर हो चुका है उसके प्रश्नों को सीधा नेट पर भी डालिए, माने गूगल सर्च कर लीजिए और यूट्यूब पर इसे सर्च कर लीजिए। क्या आपको, और इवन इवन मैं स्पष्ट बताता हूं आपको कि आपको जो है वो इस प्लेटफॉर्म पर प्रॉपर इंफॉर्मेशंस मिलेंगे UPSC के रिगार्डिंगली, मतलब आपको जो है पर्याप्त इंफॉर्मेशन मिलती है यूट्यूब पर UPSC के रिगार्डिंगली। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि जो प्रश्न आए हुए हैं उन प्रश्नों को आप एक बार जो है वो यूट्यूब पर या नेट पर सर्च कर लीजिए। जिस टॉपिक से आए हैं उन टॉपिक्स को सर्च कर लीजिए। मान लीजिए आपने जो है इंडियन मानसून के रिगार्डिंगली कोई प्रश्न देखा है तो आप उसे सीधा जाकर इंडियन मानसून सर्च करिए और फिर कितने ऐसे प्रश्न हैं जिनका प्रॉपरली उत्तर आपको जो है इस प्लेटफॉर्म पर मिल जाता है। देखिए मैं एकदम स्पष्ट तौर पर, शायद आप लोगों को ये बात डाइजेस्ट ना हो, लेकिन स्पष्ट तौर पर मैं आपको बताऊं तो यूट्यूब पर पढ़ना एक अच्छी चीज़ है, बट UPSC जैसे एग्जामिनेशन में आपको प्रोफेशनल असिस्टेंस की आवश्यकता हमेशा पड़ती है। आप इस चीज़ को समझिएगा कि जब आप केवल सेल्फ स्टडी से पढ़ते हैं तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपका सिलेक्शन होगा, लेकिन ये याद रखिए कि अगर मैं आपसे कहूं कि एक लाख लोग या दस लाख लोग जो है वो एग्जाम दे रहे हैं, तो मानकर चलिए कि पोस्ट आती है एक हज़ार एट मैक्स, हम ब्रॉडर सेंस में अगर वन थाउजेंड मान लें उसे तो एक हज़ार है। और याद रखिए इन एक हज़ार पोस्ट में से आपको जो है वो दिखेगा कि इन दस लाख में से दस हज़ार लोग ऐसे होते हैं वास्तविकता में जो एबल होते हैं, इक्वली क्वालिफाइड होते हैं इक्वली UPSC को क्लियर करने के लिए। ठीक, अब इन दस हजार में से एक हजार को चुनना होता है। वहां पर याद रखिए आपका जो मैनर होता है, पूरी जर्नी होती है, उसमें जो बारीक क्लियरिटी की आवश्यकता होती है वो जो है वो इस दस हजार में एक हजार को सिलेक्शन दिलाती है। मैं आपसे स्पष्ट तौर पर कहूं तो यूट्यूब से पढ़ने पर आपके साथ प्रॉब्लम ये आएगी कि हो सकता है आप इस दस हजार में हो और हो सकता है आप इस एक हजार में भी हो। बस याद रखिएगा इन दस हजार में से किसका सिलेक्शन होता है, तो इसे याद रखें कि इस रेस में ये दस हजार बच्चे जो है वो दौड़ रहे हैं, चाहे वो बच्चे जो है वो सेल्फ स्टडी से आए हों, चाहे उन्होंने कोचिंग से असिस्टेंस लिया हो, ये दस हजार बच्चे हैं। इन दस हजार में से जो एक हजार आखिर तक पहुंचते हैं, उन एक हजार में अंतर सिर्फ इतना होता है कि ये दस हजार बच्चों में से कितने जो है वो इतने लंबे समय तक अपने आप को इस फील्ड में सस्टेन कर पाए हैं। याद रखिए कि कई बार जो है वो एक साल, कई बार दो साल, कई बार तीन साल और कई बार चार साल की जर्नी भी हो जाती है। इस कंडीशन पे जो डिजर्विंग कैंडिडेट होते हैं धीरे धीरे करके वो बाहर होते जाते हैं। हर साल नए कैंडिडेट जुड़ते हैं, पुराने कैंडिडेट के पास एक्सपीरियंस होता जाता है और वो आगे बढ़ते जाते हैं। और आपको जब आप आगे बढ़ेंगे इस जर्नी में तो आप पाएंगे कि आपको एक मोड़ पर, एक स्थिति पर यह समझ में आएगा कि कुछ चीज़ों में आपको लिटरल असिस्टेंस की ज़रूरत है। तो मेरा आपसे ये कहना है, और खासकर हिंदी माध्यम के लिए आज भी मुझे पर्सनली ऐसा लगता है, याद रखिए ये मेरी व्यक्तिगत सलाह है, मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि बहुत सारी चीज़ों में गैप है। StudyIQ पूरी प्रयास कर रहा है इस गैप को फुलफिल करने का, पर एज अ स्टूडेंट अगर आप देखें तो आप पाएंगे कि कहीं ना कहीं एक गैप है। फाइन, आपको कुछ चीज़ों में अंतर दिखाई देगा। और अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं निराधार इस बात को कह रहा हूं तो please try to check the things. आप उन चीज़ों को उठाइए पेपर से। मैंने इस चीज़ को कहा पहले ही स्टार्टिंग में कि आप मेरी बात को क्रॉस चेक करिएगा कि जो प्रश्न आए हुए हैं उन्हें उठाकर सीधा सीधा सर्च करिए, क्या उनका सारा उत्तर आपको complete absolute rock solid crystal clear मिल रहा है इन संसाधनों से, तो हो सकता है कि आप सही दिशा में हो। पर इसमें मैं स्पष्ट करूं कि इस चीज का विशेष ध्यान रखिएगा, जिस वर्ष प्रश्न आया उसके पहले वो चीज जो है वो उस स्थान पर अवेलेबल होनी चाहिए। ये चीज एक डिस्टेंस है और इस डिस्टेंस को कवर करने का माध्यम होता है कि आप जो है प्रोफेशनल मैनर में उस चीज को पढ़ें। ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज है और जो लास्ट चीज है बेसिकली कि आपका जो UPSC का पैटर्न है उस पैटर्न में याद रखिए कि मुझे इस बात को कहने में कोई भी जो है वो आ, शंका नहीं है, कोई भी मुझे इस पर डाउट नहीं है कि ऐसा है, ठीक है। और इसके लिए कोई भी जिम्मेदार नहीं है। एक जेन्युइन मैनर में किसी के साथ ये घटना होनी थी तो हमारे साथ हुई है। आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं डियर, उसका पेपर जो है वो इंग्लिश माध्यम में डिजाइन होता है। UPSC ने स्पष्ट करा है कि हम पेपर जो है वो इंग्लिश माध्यम में जो है वो लिखते हैं, उसका ट्रांसलेशन होता है और ऑथेंटिक वर्जन इंग्लिश में ही माना जाएगा। यानी कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, दो प्लेट्स एक दूसरे की तरफ जाती हैं, एक प्लेट दूसरी प्लेट के नीचे छेपित होती है। ये एक सिंपल सा स्टेटमेंट है। आप अगर ज्योग्राफी पढ़ेंगे तो प्लेट टेक्टोनिक में एक बेसिक सा स्टेटमेंट होता है, दो प्लेट्स एक दूसरे की तरफ जाएंगी तो एक जो है वो दूसरी के नीचे छेपित होती है। हिंदी में इसके लिए वर्ड है छेपित, इंग्लिश में इसके लिए वर्ड होते हैं दो। Two plates went for the convergence and one use to subduct और they can use abduct. याद रखिए कि इंग्लिश माध्यम के विद्यार्थी के पास ये दो शब्द हैं और UPSC चुनकर एक शब्द लिखेगी और जो शब्द वो लिखेगी इसका विशेष ध्यान रखिए कि इंग्लिश माध्यम के पास एक एज होगा। मैंने दोनों ही माध्यम में पर्याप्त हमें जो है वो पढ़ाया है, तो मुझे पता है कि जब इसका ट्रांसलेशन होता है तो किस माध्यम को एज मिल जाता है। याद रखिए कि UPSC के लिए जब लिखा जाता है इंग्लिश में तो वो सबडक्शन और एबडक्शन है। सबडक्शन का मतलब होता है एक प्लेट जो है दूसरी के नीचे जाए और इतनी गहराई तक जाए कि वो पिघल जाए, और एबडक्शन का मतलब है इतनी गहराई तक जाए कि केवल और केवल उसका छेपित होना दिखे, पिघलना ना दिखे। हिंदी में इसके लिए केवल एक वर्ड है छेपित, इंग्लिश में इसके लिए दो वर्ड हैं, एक है सबडक्शन एक है एबडक्शन, जो सहज रूप से उपयोग करा जाता है हिंदी माध्यम में। मतलब हो सकता है आप सर्च करें तो आपको हिंदी एक रिच लैंग्वेज है तो नो डाउट आपको कोई ना कोई वर्ड मिलेगा इसके लिए, सबडक्शन एबडक्शन के लिए। लेकिन जो सहज रूप से पढ़ाया जाता है, इस फील्ड में मैं भी बहुत समय से हूं और बहुत सारे लोग इस पर जो है वो वीडियोस बना चुके हैं, आप जाकर देखिएगा वहां छेपित वर्ड ही यूज होता है। बट इंग्लिश में जो सामान्य रूप से पढ़ाया जाता है उसमें भी सबडक्शन और एबडक्शन वर्ड यूज होता है। ये इंडिकेट करता है कि इंग्लिश में कहीं ना कहीं एक एज मिल जाता है, कारण इंग्लिश में पेपर डिजाइन होता है। अब याद रखिए, इससे जूझने का और इससे ओवरकम करने का एक बहुत शानदार तरीका होता है कि आप इंग्लिश मीडियम के को अगर यहाँ पर एज मिला है तो हिंदी मीडियम को कहीं एज मिलता है। वो एज ये होता है कि जिस माध्यम में आप कम्युनिकेट करते हैं उसी माध्यम में आपको लिखना होता है, तो चीज़ें आप बहुत जल्दी समझ सकते हैं, लेकिन समझाने वाला क्वालिफाइड होना चाहिए। फाइन, तो इस चीज़ को समझिए कि अगर आप अंडर क्वालिफाइड मैनर में स्टडी करेंगे तो आपको ऐसी बारीक चीज़ें, मैं एन नंबर ऑफ एग्जाम्पल दे सकता हूं, मतलब इसमें जो है वो कोई डाउट नहीं है कि इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। ठीक, जब आप ट्रांसलेट करेंगे घृत कुमारी, I think आप में से ज्यादातर लोगों को घृत कुमारी का मतलब नहीं पता होगा। फाइन, आप देखेंगे कि बहुत सारे सिविल सर्विसेज के, इवन स्टेट सर्विसेज, इवन आपका UPSC बहुत सारे समय पर ऐसा ट्रांसलेशन कर जाती है। और इस पर तो I think बहुत सारे मीम्स बने हैं, आपको पता होगा कि ट्रांसलेशन मंगल ग्रह से हो जाता है। ठीक है, तो इसका विशेष याद रखिए, इसका विशेष ध्यान रखिए कि UPSC जिस समय ट्रांसलेशन करेगी तो कहीं ना कहीं आपको जो है वो कुछ वर्ड्स, कुछ चीजें, कुछ एक्सपर्टीज इंग्लिश में भी पता होनी चाहिए। अब ऐसी बहुत सारी माइन्यूट चीजें हैं जो आपको एक ही समय पर एक ही वीडियो के अंदर समझा पाना संभव नहीं होता। फाइन, वहाँ टीचर चाहता है कि मेरे पास कुछ फ्रीडम हो। फ्रीडम इन द सेंस, मैं उस टॉपिक को अगर इस वीडियो में कंप्लीट नहीं कर पा रहा हूं तो मैं उसे चार दिन में कंप्लीट करूं। कुछ टॉपिक्स पर, कुछ विषयों पर मैं अलग मैनर में आपको डील करना चाहता हूं। तब के केस में हमें जरूरत होती है बैचेस की, और ये बैचेस जो होते हैं उसमें टीचर अपनी एक्सपर्टी के अकॉर्डिंगली चीज़ों को जो है वो मॉडिफाई करता है। यूट्यूब एक एल्गोरिदम है, एल्गोरिदम एल्गोरिदम की तरह वर्क करता है और स्टडीज़ स्टडीज़ की तरह वर्क करती हैं। तो इसे याद रखिए कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको हिंदी माध्यम में तो हमेशा असिस्टेंस की ज़रूरत होती है, ऐसा मेरा पर्सनल ओपिनियन है। Please don't take me otherwise कि भाई मैं कह रहा हूँ नहीं लोगे तो आपका नहीं होगा। मैं स्पष्ट कह रहा हूँ, अगर आप नहीं भी ज्वाइन करते हैं तब भी अगर आपके अंदर डेडिकेशन है डेफिनेटली आप UPSC क्वालिफाई करेंगे, लेकिन it will take time, it will take more effort, ज़्यादा समय और ज़्यादा एफर्ट की आवश्यकता होगी। ठीक है, साथ ही जो लास्ट डायमेंशन है वो है न्यूज़पेपर। अब देखिए, जो न्यूज़पेपर है, एक आपके पास ऑप्शंस होते हैं कि भाई आप जो है वो इस न्यूज़ को जो है, या आप न्यूज़पेपर कह लीजिए या आप इसे करंट कह लीजिए, फाइन। अब इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिए कि आपको करंट की न्यूज़ कवर करनी होती है। अब जो रेफरेंस न्यूज़पेपर्स हैं, यानी कि वो न्यूज़पेपर जिनसे UPSC के प्रश्न आने की संभावना होती है, वो न्यूज़पेपर स्पष्ट रूप से हिंदी में नहीं छपते हैं, वो प्योरली इंग्लिश में जो है वो प्रिंट होते हैं। अब इसका अल्टरनेटिव क्या आता है? इसका अल्टरनेटिव आता है जैसे StudyIQ के ये हिंदी चैनल पर ही आपको दिख जाएगा, द हिंदू भी जो है शाम के समय आता है, और जो इंडियन एक्सप्रेस है ये मॉर्निंग के समय पर आता है। और साथ में जो भी इसेंशियल जो न्यूज़ होती हैं उसको मैं और अतुल सर जो है वो कवर भी कर देते हैं, दिन में एक वीडियो लाकर या दो वीडियो लाकर। अब आपके दिमाग में एक प्रश्न आएगा, सर जब ये साधन है तो फिर हमें क्यों आवश्यकता है? अब एक चीज़ मुझे बताइए ईमानदारी से कि आप कितने परसेंट उस चीज़ को जो है वो डाइजेस्ट कर पाते हैं? फाइन, मतलब जब आप उसे देखते हैं तो क्या उसे पूरा सिंक इन कर पाते हैं? तो मैं आपको बताऊं, डेली अगर आप दोनों न्यूज़पेपर को पढ़ते हैं तो नियरली आपको दो घंटे का समय लगता है, और आधा एक घंटा हम मान लेते हैं कोई अलग न्यूज़ आती है तो उसके ऊपर ढाई घंटे लगभग आप अगर इसको दे रहे हैं और उसके बाद उसकी नोट्स मेकिंग और उसको याद करना आप कर रहे हैं, तो ये काफ़ी लिथार्जिक वर्क होगा। अब कुछ समय आप कर पाएंगे और कुछ समय के पश्चात जो है आपको धीरे धीरे करके उस चीज़ में एक बोरियत फील होने लगती है। और समय के साथ हमने भी फील करा है कि नए बच्चे आने लगते हैं, वो नए बच्चे उस चीज़ को देख रहे होते हैं, पुराने बच्चे धीरे धीरे करके आउट ऑफ द ट्रेंड चले जाते हैं।
इस समस्या का समाधान होता है कि आपको प्रोफेशनल मैनर में अगर हम कहें तो बैचेस में एक प्रोग्राम चलता है जिसे स्कैप कहते हैं। अब एक नहीं, दो नहीं, कई अखबार टीचर जब पढ़कर उसके नोट्स बनाकर पीपीटी के फॉर्म में, पीडीएफ के फॉर्म में वो सब कुछ आपको अवेलेबल कराता है, फाइन, और उसमें इंटरलिंकिंग जनरेट करता है, फाइन। केवल और केवल न्यूज़ को अगर आप पढ़ते हैं तो आपको उसकी अंडरस्टैंडिंग नहीं आती। याद रखिए इंटरलिंकिंग की जरूरत होती है। एक इवेंट हुआ, फिर दूसरा इवेंट हुआ, फिर तीसरा इवेंट हुआ, इन तीनों इवेंट को जो है वो इंटरकनेक्ट करा जाता है। तब के कंडीशन में आपको जरूरत पड़ती है एक प्रोफेशनल मैनर की, जो आपको बैचेस में दिखाई देगा। आप इधर देखेंगे पी टू आई में तो इसे हम कैप के नाम से जानते हैं, करंट अफेयर प्रोग्राम के नाम से। तो अब अगर हम कहें तो हमें किस तरीके से जो है इन बैचेस में अपनी जर्नी प्ले करनी होती है, तो मैं आपको स्पष्ट बताऊं तो डेली आपको जो है वो थ्री आवर की लाइव क्लास मिलती है। मतलब आपको जो है तीन घंटे लाइव क्लास देखनी होती है। ये लाइव क्लास मैं स्पष्ट कर दूं आपके पास रिकॉर्डेड फॉर्म में भी होती है, यानी कि आप इसकी जो है रिकॉर्डिंग भी देख सकते हैं, फाइन, और ये कितने भी बार देख सकते हैं, ठीक है। साथ ही क्लास के बीच में अगर आपको कोई डाउट आता है तो आपके पास तीनों माध्यम होते हैं अपने डाउट को एंटरटेन कराने के। मतलब जैसा आप यूट्यूब पर चैट के माध्यम से पूछा करते हैं, उसके अलावा ये तो होता ही है, साथ में ऑडियो, साथ में वीडियो, अर्थात आप वीडियो के लिए परमिशन मांग सकते हैं, फैकल्टी जो है आपको परमिट करेगा और आपका वीडियो दिखना स्टार्ट हो जाएगा और लाइव आप कन्वर्सेशन करेंगे अपनी फैकल्टी के साथ। साथ ही याद रखिए कि आपको पूरी जर्नी में, यानी कि जब से आप बैच को ज्वाइन करेंगे तब के समय से आपके बैच की एंडिंग तक आपको जो है वो कैप प्रोग्राम, जिसका भी मैंने डिस्कशन करा, C A P current affair programme, इसका जो है वो फायदा मिलेगा। आपके पास थ्री आवर की क्लास के अलावा नियर अबाउट 45 टू 50 मिनट का एक कैप का प्रोग्राम मिलेगा। डन। इसके साथ ही आपका जब प्री आने वाला होगा, याद रखिए कि प्री के एग्जैक्टली प्रायर आपके पास एक और क्लास जो है वो उसका विंडो ओपन हो जाएगा, जिसे हम एस आई पी कहते हैं। और याद रखिए एस आई पी प्लस नाम से हमारा बैच जो है वो अलग से भी होता है, जिसमें उसी वर्ष के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो प्री स्पेसिफिक क्रैश कोर्स की तरह वो अवेलेबल होता है। याद रखिए वो तो इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट इंक्लूडेड हो, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या होगा, इसे कहा जाता है सक्सेस इन प्रीलिम्स प्रोग्राम। अब ये सक्सेस इन प्रीलिम्स प्रोग्राम क्या है, तो success in prelims programme basically ये बताता है कि आपको जो है वो किस तरीके से किन किन टॉपिक्स को कवर करना है, और वो पूरा कवर भी करा दिया जाता है। यानी कि प्री के एग्जैक्टली प्रायर आपकी UPSC के सारे वो टॉपिक्स जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के लिए हाईली इंपॉर्टेंट होंगे वो आपको प्री के एग्जैक्टली प्रायर कवर करा दिए जाएंगे। इवन आपका फाउंडेशन जो चल रहा है वो एज इट इज चलता रहेगा।
ठीक है। इसके साथ ही बाई चांस आपका प्री जो है वो क्वालिफाई नहीं होता, पहले नहीं होते कंडीशन को देखें तो जो आपकी लाइव क्लासेस चल रही हैं वो एज इट इज चलती रहेंगी और आप अपना कोर्स जो है वो कंप्लीट करेंगे। ठीक है। अगर आपका प्री क्वालिफाई हो जाता है तो याद रखिए आप फिर जो है वो एमआरपी का पार्ट बन जाएंगे, अर्थात मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम, अर्थात StudyIQ आपको फिर जो है अपने खर्चे पर दिल्ली बुलाएगा और आपकी सारी तैयारी जो है वो कंप्लीट कराई जाएगी। ठीक है। तो आपका जो एमआरपी प्रोग्राम है, इस एमआरपी प्रोग्राम में बेसिकली आपको जो है वो StudyIQ ऑफलाइन मोड में बुलाकर आपकी बाकी की सारी तैयारी जो है वो कंप्लीट कराएगा। ठीक है। और इस ड्यूरेशन में याद रखिए आपको फैकल्टीज और आपके मेंटोर्स इनका असिस्टेंस मिलेगा। अभी मैं मेंटरशिप के बारे में आपसे डिस्कस करूंगा। अब अगर हम देखें कि इसके पश्चात आपका मेंस क्वालिफाई होगा तो फिर आपको जो है इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम इसका पार्ट बनाया जाएगा और इस इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम में बेसिकली आपको मॉक इंटरव्यूज कराए जाएंगे, आपको पूरी वो असिस्टेंस दी जाएगी जो आपको एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए इसेंशियल है। ठीक है। साथ ही इस पूरी जर्नी में आपको एक मेंटोर भी अलॉट होगा, यानी कि आपको वन टू वन मेंटरशिप मिलेगी, ग्रुप मेंटरशिप मिलेगी और ये जो मेंटोर होगा आपको समय समय पर वो सारा असिस्टेंस देगा जो आपको UPSC की जर्नी में आवश्यक है, इररिस्पेक्टिव कि वो सब्जेक्ट से रिलेटेड हो, आपके टाइम टेबल से रिलेटेड हो, या आपकी कोई डाउट्स या फिर आपकी कोई प्रॉब्लम्स हो। इन सभी के लिए मेंटोर जो है आपके साथ कनेक्टेड होगा। आपके पास मेंटोर की ईमेल आईडी होगी, उनका नंबर होगा। जब कभी आपको आवश्यकता हो आप अपने मेंटोर के साथ जो है वो डिस्कशन कर सकते हैं। साथ ही आपको इसमें टेस्ट सीरीज मिलेगी। आपकी पूरी जर्नी में आपको जो है वो डेली टेस्ट भी होंगे, वीकली टेस्ट भी होंगे और एक प्रॉपरली टेस्ट सीरीज के नाम से टेस्ट सीरीज भी होगी। ये सारा कुछ आपको एक स्थान पर मिल जाएगा। इस चीज का विशेष ध्यान रखिए कि बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स होते हैं जिन टॉपिक्स के बारे में सफिशिएंट इंफॉर्मेशन, रिसोर्सेज शायद अवेलेबल नहीं होते। मेरे बेस्ट नून में मुझे ऐसा लगता है। ठीक है, ये याद रखिए, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि हर एक चीज के बारे में सब कुछ अवेलेबल एक स्थान पर नहीं होता। तब की कंडीशन में ये बैचेस इंडिस्पेंसेबल हो जाते हैं। फाइन, याद रखिएगा इन बैचेस में जो एडमिशन की डेट है ये आप देखेंगे यहाँ 16 जनवरी है। ठीक है, यानी कि आज आप जब इस वीडियो को देख रहे हैं तब इसमें जो है वो एडमिशन की लास्ट डेट है। तो देर ना करें, आप जो है वो StudyIQ की वेबसाइट पर विजिट कर लीजिए।
या फिर आप जो है वो ऐप डाउनलोड कर लीजिए। और यहाँ ध्यान से देखिए, कई स्टूडेंट का मेरे पास इंस्टाग्राम में जो है वो या फिर टेलीग्राम में मैसेज आता है कि सर आप जो कॉस्ट बताते हैं वो कॉस्ट जो है वो वहाँ पर पोर्टल में मेंशन नहीं होती। तो देखिए, पोर्टल में मेंशन कॉस्ट जो है वो एक कॉस्ट है जो इसकी एक्चुअल कॉस्ट होती है। वहाँ नीचे जो है आपको कुछ कोड दिए होते हैं, आप उन कोड को लगाएंगे तो कॉस्ट कम हो जाएगी। लेकिन जो वीडियो में दिख रही कॉस्ट है जो कि ये है, ये आपको तब ही मिलेगी जब आप अपने फैकल्टी का कोड यूज़ करेंगे। जैसे अगर आप मेरे माध्यम से इन सारी जानकारी को प्राप्त कर रहे हैं तो आप पाएंगे कि आप मेरा कोड यूज़ करें जो कि है ए के लाइव, इस कोड को आप यूज़ कर लीजिए। इस कोड को यूज़ करने के बाद ही आपको ये कॉस्ट देखने को मिलेगी, अदरवाइज ये कॉस्ट आपको थोड़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। ठीक है, तो फैकल्टी कोड का यूज़ करेंगे तब आपको ये कॉस्ट मिलेगी। डन। उम्मीद करता हूं कि आपको मैं जो कन्वे करना चाह रहा हूं, डोंट टेक मी अदरवाइज के सेल्फ स्टडी से सिलेक्शन नहीं हो सकता, बिल्कुल होगा, बस एफर्ट और टाइम थोड़ा ज़्यादा लग सकता है। फाइन। तो अगर आप अपना एफर्ट, अपना टाइम सेव करना चाहते हैं और सही दिशा में जल्दी बढ़ना चाहते हैं, then this will be a game changing thing. यह आपके लिए पूरी जर्नी को चेंज करने जैसी एक कंडीशन है। उम्मीद करता हूं आपके लिए इंफॉर्मेशन जो है वो हेल्पफुल रही होगी, रिक्वायर्ड थी इसका डिस्कशन, इसलिए मैं आपके समक्ष लेकर आया। मिलते हैं हम इसी प्रकार के एक नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.